हेलो नमस्ते दोस्तों, मैं हूं Saroj, मेरे Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज हम बनाएंगे गेहूं के आटे का बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट nashta, वो भी बिल्कुल कम तेल का। और इसके आगे आपको समोसा कचौरी तो खाना भूल ही जाएंगे और बहुत ही ज़्यादा चटपटा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और पराठे भी आपको फीके लगेंगे अगर इस तरीके से आप गेहूं के आटे का यह बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट nashta बनाएंगे तो। और दोस्तों वीडियो पूरा देखिए, इसकी बिल्कुल भी मत कीजिए, नहीं पूरा वीडियो समझ में नहीं आएगा। तो बनाने के लिए मैंने लिया है तीन आलू। तो हम सबसे पहले तो आलू को इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे और मैंने आलू बॉईल किए हुए लिए हैं। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। और ये मैंने लिए कढ़ाई, तो इसमें हम एक चम्मच तेल डालते हैं। तो मैंने एक चम्मच ही डाला है तेल भी, ज़्यादा तेल का यूज भी हमें नहीं करना है मसाले में। और ये मैंने सौंफ ली है, जीरा लिया है, थोड़ा सा मैंने खड़ा धनिया लिया है, अजवाइन ली है एक चुटकी भर, और ये मैंने काला जीरा लिया। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है मसाले का। और सभी चीज़ें हमारी अच्छे से चटक चुकी हैं। और ये मैंने हरी मिर्ची ली है। तो मैंने इसमें मसाले सभी डाल दिए। तो अब इसमें डालते हैं लाल मिर्च पाउडर आधी चम्मच, हल्दी पाउडर और दोनों को और नमक भी डाला है स्वाद के अकॉर्डिंग। तो सभी मसाले को हम अच्छे से इसमें मिक्स कर लेते हैं। और इसमें बहुत ही कम गैस का फ्लेम बिल्कुल कम रखना है ताकि जो हमारा मसाला है वो जल भी सकता है। मैंने आधी चम्मच अमचूर पाउडर लिया है और ये मैंने थोड़ा सा Kitchen किंग मसाला लिया है जो गरम मसाला होता है। और जो मैंने आलू को बॉईल किए हुए कट किए थे तो उनको हम डाल देते हैं इसके अंदर। और इसको हमें अच्छे से मसाले में मिक्स भी करते रहना है और इसको हम अच्छे से थोड़ा सा बारीक मैश कर लेते हैं ताकि इसमें मसाले में ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाए। और देख लीजिए बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो चुका है और इसमें मसाला भी अच्छे से परफेक्ट तरीके से मिक्स हुआ है। और मैंने आलू को थोड़ा सा बारीक कर लिया है और मैंने ऊपर से डाला है हरा धनिया। तो मसाला हमारा बहुत ही ज़्यादा चटपटा बना है और बहुत ही अच्छा तैयार हो गया है। तो इसको थोड़ी देर के लिए हम निकाल करके प्लेट में ठंडा कर लेते हैं। ये मैंने लिया है गेहूं का आटा। इसमें हम स्वाद के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और इसको हम पानी लगा, पानी डाल करके और इसका आटा लगा लेंगे। तो आटे को पहले तो हमें अच्छे से मिक्स करना है नमक के अंदर।
आप इसमें कलर के लिए हल्दी भी डाल सकते हैं। तो इसमें हम थोड़ी सी हल्दी डालेंगे। तो ये मैंने आधी चम्मच हल्दी ली है और थोड़ी सी इसमें हम अजवाइन का भी यूज करेंगे ताकि अजवाइन से बहुत ही अच्छा डाइजेस्ट हो जाता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगती है जो भी चीज़ें बनती हैं और बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करती है अजवाइन हमारे शरीर के लिए। और अब इसका हमें अच्छे से आटा की तरह डो तैयार कर लेना। तो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हमारा डो डो तैयार हो चुका है और ये हमारा जो मसाला था वो भी बिल्कुल ठंडा हो चुका है। तो इस तरीके से हम पूड़ी की लोइयाँ लेंगे, छोटी-छोटी सभी को हम तोड़ लेंगे जितना मैंने आटा लगाया था। और इस नाश्ते को बनाने के बाद में आप पराठे का स्वाद भी खाना भूल जाएंगे क्योंकि ये इतना ज़्यादा टेस्टी बनेगा और बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही कम तेल में बनेगा ये। तो इस तरीके से हम छोटी-छोटी लोइयाँ बना के इसमें मैंने मसाला डाल दिया है और इस तरीके से हम इसको पैक भी कर लिए हैं। और जो ऊपर का हिस्सा है वो हमें ज़्यादा लग रहा है तो उसको निकाल देते हैं और हथेली की मदद से हम इसको अच्छे से थोड़ा सा इसको देख सकते हैं गोल करेंगे, ज़्यादा लंबा भी नहीं करना है इस तरीके से। और इस तरीके से थोड़ा सा गोल भी कर लेंगे इस टाइप से। तो हमें इतना ही छोटा रखना है इसको, ज़्यादा बड़ा साइज़ का नहीं करना है। तो हम इसी इसी टाइप से जो बाकी के हैं उनको भी इसी टाइप से बनाएंगे। और बेलना हमें पूड़ी की साइज़ में ही है और आप मसाला तो जितना चाहें उतना मसाला इसके अंदर पैक कर सकते हैं। अगर आपको ऊपर का आटा थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है तो आप निकाल सकते हैं या तो वैसे भी रख सकते हैं। और हथेली की मदद से थोड़ा सा इसको फोल्ड करना है। और दोस्तों मैंने पहले की वीडियो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखी है, तो आप वहां जा कर के हमारी नई नई वीडियो देख सकते हैं। अगर हमारे चैनल पे दोस्तों नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिए, पास में bell icon बटन है उसको भी आप प्रेस करना ना भूलें। और सभी को हम इस तरीके से तैयार कर लिए हैं। तो एक हम पराठा बनाएंगे ताकि आपको जो इजी लगे, जैसा अच्छा लगे आप उस टाइप में बना सकते हैं। बट आपको पराठे का टेस्ट थोड़ा अलग आएगा और जो ये गोल नाश्ते का टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा अलग आएगा। तो आपको जो भी इजी लगे, जैसा इजी लगे आप उसी टाइप से ये बना सकते हैं। तो हम इस तरीके से चौकोर बनाएंगे। तो आप इस नाश्ते को चौकोर साइज भी दे सकते हैं, इस तरीके से भी बना सकते हैं। तो अब इसको हल्का सा हमें बेल लेना है दोनों साइडों से। तो ये मैंने बेल लिया है और मसाला हमारा बिल्कुल भी बाहर नहीं निकला है।
तो ये भी मैंने बेल करके तैयार कर लिया है। तो ये भी हमारा तैयार हो चुका है। और ये मैंने कढ़ाई में पहले से ही थोड़ा सा ऑयल डाल करके गर्म करने के लिए रख दिया था। तो अब इसमें जो मैंने नाश्ता तैयार किया है वो डाल देते हैं और जितना एक साथ में आ सकेंगे उतने नाश्ते को हमें डालना है। और देख सकते हैं कितना कम तेल है और गैस का फ्लेम आपको बिल्कुल कम रखना है। इसको पकाते टाइम में तीन से चार मिनट का वक्त लग जाएगा और बहुत ही मध्य आंच पे आप पकाएंगे तो बहुत ही टेस्टी नाश्ता, बहुत ही क्रिस्पी नाश्ता बनेगा आपका, जो नाश्ता बनेगा। तो दूसरे पैन पे हम जो पराठा टाइप का नाश्ता बनाए उसको सेक लेते हैं। तो गैस मैंने ऑन कर दिए और तवा हमारा गर्म हो चुका है। तो मैंने पराठे को डाल दिया है। तो हम दोनों को एक साथ में बना लेते हैं और आपको जो इजी लगे, जैसा अच्छा लगे आप उस टाइप से बना सकते हैं। और ये मैंने थोड़ा सा तिल का बैटर लिया है, तिल में तेल डाल करके लिया है। तो इससे जो कलर भी अच्छा आएगा और खाने का टेस्ट भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। अगर आपको पसंद है तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। तो मैंने इसके ऊपर अच्छे से आप जो भी लगाना चाहते हैं, घी या तेल का यूज करना चाहते हैं तो आप वही लगा सकते हैं। और इस तरीके से हल्का सा दबा करके सेकना है। और ये हमारा देख सकते हैं ये वाला नाश्ता भी अच्छे से सिकाई हो रही है। तो इसको मैंने अभी पलटा नहीं है, तो पलट करके देखते हैं। तो एक साइड से सिक चुका है तो दूसरी साइड से हम इसको पलट देते हैं। तो दूसरी साइड से भी हमें बिल्कुल अच्छे से इसको सेक लेना है। तो दोनों साइडों से हमें बिल्कुल कम गैस पे बिल्कुल अच्छे से क्रिस्पी होने तक सेकना है ताकि खाने का जो मज़ा है बहुत ही अच्छा आए। तो ढाई मिनट के लिए मैंने एक साइड में सेका है और दो मिनट हम इस साइड में सेकेंगे ताकि एक साइड थोड़ी जल्दी सिक जाती है। और इसको थोड़ा सा देख सकते हैं ये सिक चुका है दोनों साइडों से, बिल्कुल अच्छे से क्रिस्पी हो चुका है ये। तो अब इसको हम निकाल करके सर्व कर लेते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है नाश्ता। तो आपको अब कचौरियाँ भी बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप इसी टाइप से गेहूं के आटे का बहुत ही हेल्दी नाश्ता तैयार कर सकते हैं। तो मैंने सभी को बना करके सर्व कर लिया है, देख सकते हैं। तो आप इसको किसी भी चटनी के साथ में खा सकते हैं। आपको जो चटनी पसंद हो आप उसी के साथ में इसको सर्व कर सकते हैं। और इस तरीके का नाश्ता सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आया आएगा। अगर आप सर्दियों में सफ़र में भी जा रहे हैं तो ये दो दिन के लिए बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगा और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। इस तरीके का नाश्ता बना करके लेके जाएंगे तो।
और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। और मैंने ये ली है चटनी, तो आप किसी भी चटनी के साथ में इसको सर्व कर सकते हैं। और मैं थोड़ा सा इसको थोड़ा तोड़ के दिखाती हूँ कि क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बना है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है। और ये बिल्कुल कचौरी जैसा है नाश्ता और अंदर से भी बिल्कुल परफेक्ट तरीके से इसकी जो सिकाई है बहुत ही अच्छे से हुई है, क्योंकि मैंने इसको बिल्कुल कम गैस पे सेका है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, थैंक यू.